हेलो दोस्तों, हम सब जानते हैं कि डोसा जो है वो दक्षिण भारत की शान है। कम से कम दोस्तों सौ तरह के डोसे जो हमारे दक्षिण भारत में बनते हैं, सबका अपना अपना स्वाद है, सबका अपना अपना बनाने का तरीका है। आज मैं जो आपको डोसा बताने जा रही हूँ वो है सोयाबीन मसाला डोसा। दोस्तों सोयाबीन जैसे हम सब जानते हैं बहुत हेल्दी होती है और खाने में बहुत स्वाद लगती है, इसीलिए आज हम सोयाबीन वाला डोसा बनाएँगे। आप इसे ऑनियन डोसा बना सकते हैं, प्लेन डोसा बना सकते हैं। इस पर जो लाल चटनी लगी है दोस्तों, ये मसाले डोसे पे लगाई जाती है। इसकी रेसिपी जो है आप मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूँगी। आप इस चटनी के साथ में ये डोसा बनाइए, बहुत टेस्टी लगेगा। आपने किसी भी तरह के डोसे पर ये चटनी लगाई है दोस्तों, इस चटनी से असली होटल वाला स्वाद आ जाता है। आइए हम इसके लिए बता पर शुरू करते हैं दोस्तों, मुझे इसके लिए क्या क्या चाहिए। इसके लिए दोस्तों मैंने तीन कटोरी चावल लिया है। एक कटोरी जो है उबला हुआ चावल है, इसको बॉयल्ड राइस बोलते हैं। आधा कटोरी सोयाबीन है और आधा कटोरी उड़द दाल है। दोस्तों जो ये बॉयल्ड राइस है ये आराम से किसी भी सुपर स्टोर में मिल जाता है और हमारे कर्नाटका में तो बहुत आसानी से मिल जाता है। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप इतना ही चावल आधा पका लीजिए और वो इसमें मिक्स कर दीजिए। अब मैं आपको दिखाती हूँ, आधा कटोरी दोस्तों ये सोयाबीन है, आप देख लीजिए। आधा कटोरी उड़द दाल है, एक सेम साइज़ की कटोरियों में दोस्तों, इसीलिए आपको अंदाज़ा हो जाएगा। एक कटोरी बॉयल्ड राइस है और दोस्तों तीन कटोरी राइस है। ये साधारण राइस है दोस्तों जो हम खाने में यूज़ करते हैं। अगर आप बराबर सही से क्वांटिटी में लेंगे दोस्तों तो हमारा डोसा बहुत टेस्टी और सही बनेगा। मैंने अपने तीनों कटोरी चावलों को एक बर्तन में डाल लिया है। उसके बाद दोस्तों मैंने इसमें अपने बॉयल्ड राइस डाल दिए हैं और इसी में दोस्तों मैंने अपनी उड़द दाल डाल दी है। इनको अच्छे से बीन भी लिया था दोस्तों, कोई पत्थर वगैरह ना रह जाए, और पानी से अच्छे से इसको धो लिया है। दोस्तों याद रखिए मैंने इसमें भी अपनी सोयाबीन नहीं डाली है। इन तीनों को अच्छे से धोकर हम पानी में भिगा देंगे। लगभग दोस्तों 10 घंटे लगते हैं अच्छा परफेक्ट डोसा बनाने के लिए। चावल को 10 घंटे भिगाना चाहिए। सोयाबीन जो है दोस्तों उसे हम अलग कटोरी में भिगाएंगे। आ, इसका कारण ये है कि क्योंकि ये बहुत टाइट होती है। आप देख सकते हैं मेरे चावल अच्छे से धुल चुके हैं। मैंने लगभग आठ से दस घंटे के लिए भिगाऊंगी दोस्तों। अगर चावल कम देर भीगे रहते हैं और आप उन्हें पीस देते हैं तो डोसे का परफेक्ट फ्लेवर नहीं आता है। आप भीगने के समय का ज़रूर ध्यान रखिए। अगर दोस्तों आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। दोस्तों मेरे पास ग्राइंडर था, इसीलिए मैंने इन सभी चीज़ों को ग्राइंडर में डाल दिया और इसमें सोयाबीन भी डाल दी, क्योंकि इस ग्राइंडर में क्या होता है कि सोयाबीन बहुत टाइट होती है, अच्छे से पिस जाती है। अगर आपके पास ग्राइंडर नहीं है तो दोस्तों क्या कीजिए, पहले चावल और उड़द दाल वाले बैटर को अच्छे से मिक्सी में पीस लीजिए और जो सोयाबीन है उसको अलग से पीसिए। अगर आप उसको चावल के साथ पीसेंगे तो वो इतनी बारीक नहीं पीस पाएगी, इसीलिए आप चावल चावल और सोयाबीन को अलग अलग पीसिए। इसलिए दोनों में को मैंने अलग अलग दोस्तों भिगाया था। आप देख सकते हैं कितना स्मूथ बैटर रेडी हो गया है। अगर आपने मिक्सी में पीसा है दोनों को अलग अलग पीस लीजिए और हाथों की सहायता से मिलाकर एक बर्तन में इस तरह ढककर लगभग आठ से दस घंटे के लिए रख दीजिए। ठंड का समय है दोस्तों, इसीलिए इसमें खमीर उठने में समय लग सकता है। गर्मियों में लगभग छः से सात घंटे में उठाता है। सुबह जब मैंने दोस्तों देखा लगभग आठ घंटे बाद तो इसमें खमीर उठ चुका था।
आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ बैटर रेडी हो गया है। इसमें मैंने स्वाद अनुसार नमक मिला लिया। अगर आपको ज़्यादा गाढ़ा लगता है तो दोस्तों इसमें आप पानी भी मिला सकते हैं। अब इससे हम डोसा बनाना शुरू करेंगे। सबसे पहले मैंने एक तवा लिया, नॉन स्टिक तवा है दोस्तों, और साधारण डोसे के जैसे ही मैंने इस पर डोसा बना लिया। सोयाबीन डालने से दोस्तों क्या होता है कि उड़द दाल की मात्रा कम हो जाती है। सोयाबीन खाने के लिए हेल्दी होती है और हम जानते हैं कि उड़द दाल थोड़ी हैवी होती है। सोयाबीन स्वास्थ्यवर्धक है, इसलिए आप सोयाबीन वाला बनाइए, हेल्दी है, बच्चों के लिए बहुत अच्छा है। आप देख सकते हैं मैंने अपना साधारण डोसे के जैसे इसका डोसा डाल दिया है। एकदम बहुत अच्छा सा बनेगा। इस पर अपनी लाल चटनी जो है मसाले डोसे वाली वो लगा दी है। आप सिर्फ इसको ऐसे ही खा सकते हैं। टिफ़िन में दोस्तों क्या होता है, नारियल की चटनी ख़राब हो जाती है। आप ये वाली चटनी लगाकर टिफ़िन में बच्चों को रख सकते हैं, ज़्यादा तीखी नहीं होती है। प्याज के साथ दोस्तों बना सकते हैं आप इसको, घी में बनाइए, मक्खन में बनाइए तो ऑनियन वाला मसाला डोसा रेडी हो जाएगा। दोस्तों हमारा सोयाबीन मसाला डोसा रेडी है, बहुत टेस्टी और हेल्दी है। दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और आप इस डोसे को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। Thank you.